Welcome to next exam. आज हम यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 क्वेश्चन का सातवां पार्ट डिस्कस करेंगे। ये यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 क्वेश्चन का सातवां पार्ट है। मैं इससे पहले सामान्य ज्ञान के छह वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने ये छह वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप इन्हें जरूर देख लें, आपको इनसे निश्चित ही मदद मिलेगी। तो पहले मैं आपको लास्ट वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बताऊंगा, उसके बाद हम सातवां पार्ट डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा था कि लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है। ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक हैं अरविंद घोष। ये दो पुस्तकें हैं मोस्ट इंपोर्टेंट हैं, लाइफ डिवाइन और डिवाइन लाइफ। ये दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट पुस्तक हैं और ये बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं, तो इनमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। लाइफ डिवाइन के हैं अरविंद घोष और डिवाइन लाइफ के हैं स्वामी शिवानंद। मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई थी कि जिसमें डिवाइन आगे लगा है, डिवाइन का मतलब क्या होता है, ईश्वरीय। तो जब जिसके पास ईश्वरीय शक्तियां होती हैं उन्हें आपने देखा होगा स्वामी लगा के बोलते हैं कि स्वामी वो बाबा, स्वामी स्वामी ये बाबा, स्वामी वो बाबा। तो उन जिनके पास ईश्वरीय शक्तियां होती है उनके लिए स्वामी लगाते हैं। तो ये एक ट्रिक है सिंपली आपको याद करने की। तो जिसमें डिवाइन आगे लगा है उसमें स्वामी शिवानंद और लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है, अरविंद घोष। तो ये दोनों पुस्तकें आपको याद हो जानी चाहिए। हम आपसे सेलेक्ट करके क्वेश्चन पूछते हैं जिससे कि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। तो इसका आंसर मोस्टली तीन से चार परसेंट लोगों ने दिया। मैं आपसे बार बार बोलता हूं कि वीडियो के लास्ट में मैं जो आपसे क्वेश्चन पूछता हूं उसका आंसर आप जरूर दिया करो, चाहे गलत ही आंसर क्यों ना हो जाए, लेकिन आप उसका आंसर जरूर दिया करो। जब आपका गलत आंसर हो जाएगा और जब सही आंसर आपको पता लगेगा तो आप उस क्वेश्चन को कभी नहीं भूलेंगे। लेकिन क्वेश्चन का आंसर करने की हैबिट आप जरूर बनाओ। और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है, कोई भी आपका डाउट है, तो आप इंस्टाग्राम पे I N D R E S H Indresh R C search करके मुझसे डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे आप मुझसे कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी, कोई भी कंफ्यूजन बिल्कुल डिस्कस कर सकते हैं डायरेक्टली। तो इंस्टाग्राम पे आप इंद्रेश आरसी सर्च करके मुझसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं सातवां पार्ट। पहला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? ये भी एक पुलिस के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था। इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज्यादा टफ क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे। आपसे पूछा गया है कि टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था। टीपू सुल्तान था मैसूर का शासक। और एक यहाँ से एक और क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है कि मैसूर टाइगर किसे कहा जाता है या टाइगर ऑफ मैसूर किसे कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, लेकिन अभी तक पुलिस के एग्जाम में नहीं पूछा गया है, तो शायद आपसे पूछ लिया जाए। तो आप याद रखें मैसूर का टाइगर या टाइगर मैसूर या टाइगर ऑफ मैसूर, ये सभी किसको कहा जाता है, टीपू सुल्तान को। और टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था, मैसूर का। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में पहला अंग्रेजी समाचार पत्र था बंगाल गजट। कौन सा था? बंगाल गजट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार अलग अलग कॉम्पिटिटिव EXAM में पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय था भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने इसके लिए अलग से एक वीडियो बना दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसे आप जरूर देख लें, आपको अठारह सौ सत्तावन से रिलेटेड सभी क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैंने इस वीडियो में बिल्कुल कवर किए हैं, तो आप वो वीडियो एक बार जरूर देख लें, जिससे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सभी क्वेश्चन आपको याद हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनंद मठ के रचयिता कौन है? आनंद मठ, आनंद मठ के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। ये तो आपको याद भी होगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि आनंद मठ के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दास कैपिटल किसकी रचना है? दास कैपिटल है कार्ल मार्क्स की रचना। किसकी है? कार्ल मार्क्स की। और ये भी बहुत पूछी जाती है, तो इसे आप याद रखें कि दास कैपिटल किसकी रचना है? कार्ल मार्क्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? ये उपाधि से रिलेटेड क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं। वल्लभ भाई पटेल को आप देखा होगा आपने, मोस्टली हम लोग क्या कहते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये जो सरदार की उपाधि है ये किसने दी वल्लभ भाई पटेल को? ये दी थी गांधी जी ने। और गांधी जी से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन जाता है, जैसे ये क्वेश्चन है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी? तो गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? गांधी जी ने। और गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी? ये रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। तो ये दोनों आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिजरी सन का पहला महीना कौन सा होता है? ये पूछा जाता है क्वेश्चन। हिजरी सन और शक संवत, यहां से पहला महीना कौन सा होता है ये पूछा जाता है। हिजरी सन यानी कि जो ईसाई कैलेंडर है, मुस्लिम लोगों का जो कैलेंडर है, उसका पहला महीना कौन सा होता है? हिजरी सन का पहला महीना होता है मुहर्रम। आप पैसे तो पूरा महीना आपको याद होना चाहिए, हमें सीखनी चाहिए चीजें, अलग-अलग चीजों को सीखना चाहिए, लेकिन अगर आप पूरा कैलेंडर नहीं याद कर सकते तो आप इतना याद कर लीजिए, हिजरी सन का पहला महीना होता है मुहर्रम। मैं आपको पूरे बारह महीने गिनाता हूँ हिजरी सन के। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिउल अव्वल, जमादिउल सानी, रजब, सवाना, रमजान, शहबान, जीका, जील, ये बारह महीने होते हैं हिजरी सन के। कौन कौन से होते हैं बारह महीने? मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिउल अव्वल, जमादिउल सानी, रजब, सवाना, रमजान, शव्वाल, जीका, जील, ये बारह महीने होते हैं। मैंने तो दोनों याद कर रखे, हिंदी वाले भी और इस्लाम वाले भी। तो अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, शक संवत का प्रथम माह कौन सा होता है? शक संवत का प्रथम माह होता है चैत्र। अब ये शक संवत वाले महीने आपने देखा होगा, हिंदी में जो लोग गांव में रहते हैं वो शक संवत ही यूज करते हैं। इसके बारह महीने कौन से होते हैं? चैत्र, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादों, क्वार, कार्तिक, अगहन, पूस, महा, फागुन, ये बारह महीने होते हैं। तो जरूरी नहीं आप कौन कौन से याद कर सकते हैं, लेकिन आप जितने भी याद कर सकते हो उतना याद कर लीजिए। अगर नहीं भी कर पा रहे तो आप पहला पहला महीना जरूर याद कर लीजिए।
हिजरी सन का पहला महीना होता है मुहर्रम और शक संवत का पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर भूमि किससे संबंधित है? वीर भूमि है राजीव गांधी जी का समाधि स्थल। हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, भूतपूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी का समाधि स्थल है वीर भूमि। ये दिल्ली पुलिस के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। आपको ये समाधि स्थल याद होने चाहिए। महात्मा गांधी का समाधि स्थल ये भी बहुत पूछा जाता है, क्या है? राजघाट। इसे आप नोट कर लीजिए जो मैं आपको बता रहा हूँ। महात्मा गांधी का समाधि स्थल क्या है? राजघाट। इंदिरा गांधी का समाधि स्थल क्या है? शक्ति स्थल। और शास्त्री जी का समाधि स्थल क्या है? लाल बहादुर शास्त्री जी का विजय घाट। और सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है क्योंकि आपका एग्जाम यूपी पुलिस का है तो चौधरी चरण सिंह जी का समाधि स्थल, क्योंकि चौधरी चरण सिंह यूपी से संबंधित थे और उनका समाधि स्थल है किसान घाट। तो ये जितने भी मैंने आपको बताए हैं ये आप याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश का सृजन कब हुआ? बांग्लादेश का सृजन हुआ था 1971 में। कब हुआ था बांग्लादेश का सृजन? 1971 में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एक खोज पुस्तक के लेखक कौन है? भारत एक खोज या डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ये बहुत पूछी जाती है पुस्तक। भारत एक खोज पुस्तक के लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू। कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आराम हराम है किसका नारा है? आराम हराम है ये नारा है जवाहरलाल नेहरू का। ये नारे तो आपने बचपन में बहुत रटे होंगे तो आपको याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयोवृद्ध नेता किसे कहा जाता है? Grand old man of India, इस तरह से भी पूछा जाता है। कभी पूछ लेता है वयोवृद्ध नेता किसे कहा जाता है, कभी पूछ लेता है grand old man of India किसे कहा जाता है। तो ये कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। किसको कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की? हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी गांधी जी ने। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, बहुत पूछा जाता है, तो इसे आप याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवनार आश्रम की स्थापना किसने की? पवनार आश्रम की स्थापना की थी विनोबा भावे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेल सेवा और टेलीग्राफ सेवा किसने प्रारंभ की? भारत में रेल सेवा और टेलीग्राफ सेवा का प्रारंभ किया था लॉर्ड डलहौजी ने। जैसे ही लॉर्ड डलहौजी का नाम आपके सामने आए, आपको तुरंत डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स याद आ जाना चाहिए। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी कि राज्य हड़प नीति या दत्तक पुत्र नीति या डलहौजी की राज्य हड़प नीति या केवल हड़प नीति, इतने सारे नाम से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये सभी आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछ ले राज्य हड़प नीति किसने चलाई, लॉर्ड डलहौजी ने। डलहौजी की राज्य हड़प नीति किसने चलाई, लॉर्ड डलहौजी ने। दत्तक पुत्र नीति किसने चलाई, लॉर्ड डलहौजी ने। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने चलाई, लॉर्ड डलहौजी ने। तो जैसे ही डलहौजी का नाम आपके सामने आए तुरंत डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आपके माइंड में आ जाना चाहिए। और अगर ऐसे पूछ ले कि रेल सेवा और टेलीग्राफ सेवा का शुभारंभ किसने किया, तो भी लॉर्ड डलहौजी ने। तो ये जो आपको मैं एक्स्ट्रा बताता हूं इसे आप नोट जरूर कर लिया करो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
किस व्यक्ति ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? गोलमेज सम्मेलन से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं मैं अभी आपको बताऊंगा। एक तो यही क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये बन जाता है गोलमेज सम्मेलन से कि किस व्यक्ति ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। ये लिया था भीमराव अंबेडकर जी ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, पहला, दूसरा, तीसरा। कौन कब कब हुए थे? 1930, 1931 और 1932। ये सन भी आपको याद होने चाहिए। तीनों गोलमेज सम्मेलन की सन याद हो जानी चाहिए आपको। 1903 में पहला, 30 में पहला गोलमेज सम्मेलन, 1931 में दूसरा और 1932 में तीसरा गोलमेज सम्मेलन। अगर आपसे पूछ ले कि किस व्यक्ति ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया तो भीमराव अंबेडकर जी ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। और अगर आपसे पूछा जाता है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि गांधी जी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। गांधी जी ने केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे जिसमें से 1931 वाले यानी कि दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था। तो ये गोलमेज सम्मेलन से जितना भी मैंने आपको बताया है ये आपको याद हो जाना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूना पैक्ट किससे संबंधित था? पूना पैक्ट संबंधित था दलित वर्ग से। ये आपके लिए most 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 important question हो जाता है। मैं ट्रिपल मोस्ट लिख रहा हूं, क्यों हो जाता है? अभी आप देख रहे हैं दलित अपने हकों के लिए, हक के लिए आंदोलन कर रहे हैं, तो हो सकता है आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए। एग्जामिनर क्या करता है, उसके माइंड में उस टाइम जो चीजें आती हैं उसी से तो क्वेश्चन बनाता है। जैसे अभी दलित आंदोलन चल रहा है तो शायद जब एग्जामिनर क्वेश्चन बनाए या बना रहा होगा अभी, तो उसके माइंड में आ जाए कि पूना पैक्ट पूछ लो, ये भी दलित वर्ग से संबंधित था। तो पूना पैक्ट किससे संबंधित था? दलित वर्ग से संबंधित था। अब एक ये क्वेश्चन बन सकता है, ये भी पूछा गया है कई बार कि पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था। उद्देश्य था दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। मतलब जैसे वोट होते हैं तो रिजर्व सीट हो जाती है ना, वही जो पूना पैक्ट में इसी यही उद्देश्य था कि दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। तो ये भी आप याद कर लो कि पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था, दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। और पूना पैक्ट किससे संबंधित था? दलित वर्ग से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बे, मद्रास और कोलकाता उच्च न्यायालयों की स्थापना कब की गई? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बॉम्बे, मद्रास और कोलकाता उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बासठ में। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रंटियर गांधी किसको कहा जाता है? फ्रंटियर गांधी कहा जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान को। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रंटियर गांधी किसको कहा जाता है, ये कई बार पूछ लिया जाता है कि फ्रंटियर गांधी किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। और इनको किसके लिए मिला था नोबेल पुरस्कार? गीतांजलि के लिए। पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला, और ये कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। और ये इन्हें किसके लिए मिला था? इन्हें मिला था गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार। गीतांजलि इनकी एक रचना है, उसके लिए इन्हें मिला था नोबेल पुरस्कार। गीतांजलि का इंग्लिश में भी अनुवाद किया गया था, तो ये भी याद कर लो आप, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
चीन ने तिब्बत पर कब्जा कब किया? आपको पता है तिब्बत पर चीन का कब्जा है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है एक एग्जाम में कि चीन ने तिब्बत पर कब्जा कब किया, तो चीन ने तिब्बत पर कब्जा किया था उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेसांग उत्सव कहाँ मनाया जाता है? लेसांग उत्सव, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आपको शायद आप पहली बार सुन रहे होंगे, लेकिन ये बहुत बार पूछा गया है। लेसांग उत्सव कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सिक्किम में। अब ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अपने यहाँ लोहड़ी मनाई जाती है, बैसाखी मनाई जाती है, पंजाब में लोहड़ी और बैसाखी मनाई जाती है, तो ये कब मनाए जाते हैं? फसलों की कटाई पे मनाए जाते हैं। उसी तरह से फसल की जब कटाई हो जाती है, यानी कि फसल पूरी हो जाती है, उसके बाद सिक्किम में मनाया जाता है लेसांग उत्सव। ये लोहड़ी और बैसाखी भी फसल की कटाई पे मनाए जाते हैं, उसी तरह से लेसांग उत्सव मनाया जाता है सिक्किम में फसल की कटाई पे। जैसे सिक्किम का नाम आपके माइंड में आए तो Current Affairs का क्वेश्चन आपको याद आ जाना चाहिए कि सिक्किम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है। सिक्किम का ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में बनाया गया है ए आर रहमान को। तो ऐसे एसोसिएट करके या लिंक करके चीजों को आप याद करिए। तो ये था हमारा सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट एक हजार क्वेश्चन का सातवां पार्ट। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है, चौरी चौरा कांड कब हुआ? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है। लगभग कोई भी ऐसा कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं बचा होगा जिसमें ये पूछा ना गया हो। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि चौरी चौरा कांड कब हुआ। मैंने आपको डिटेल में बताया था चौरी चौरा कांड और जलियांवाला बाग कांड। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर देना है। जो भी क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं उसका आंसर आप जरूर दिया करो। बस तीन से चार परसेंट लोग आंसर देते हैं और मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, जब तक आप आंसर करने की हैबिट नहीं बनाओगे आपकी तैयारी अच्छी नहीं हो सकती। इसलिए जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं उसका आंसर जरूर दिया करो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। और जब आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक घंटी का निशान बन के आएगा, आप उस निशान पर भी क्लिक कर लें। इससे होगा क्या, जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। और आप इस वीडियो की और यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती की सभी वीडियो की PDF file हमारे telegram ग्रुप और facebook page से डाउनलोड कर सकते हैं। telegram ग्रुप और facebook page का लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप इस वीडियो की PDF file इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो आप मुझसे मेरे पर्सनल facebook पेज और instagram पे पूछ सकते हैं। instagram पे आप इंद्रेश आरसी सर्च करके मुझसे डायरेक्टली जुड़ सकते हैं और कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट डिस्कस कर सकते हैं। तो अब मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर बताओ और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching.